जय हिंद दोस्तों, welcome back my channel friends. आज हम देखने वाले हैं सेवन्थ सात फरवरी के Current Affairs जो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होंगे। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए स्टार्ट करते हैं सात फरवरी के current affairs. Friend question number first है, दिन से रिलेटेड है, किस दिन को अंतर्राष्ट्रीय मानव भ्रातृत्व दिवस के रूप में मनाया जाता है? मतलब कि international day of human fraternity, यानी कि भाई भाईचारावाद जैसी विचारधारा को आगे बढ़ाना है, तो ये अंतर्राष्ट्रीय मानव भ्रातृत्व दिवस किस दिन मनाया जाता है? फर्निटी फर्निटी डे। तो राइट आंसर होगा फ्रेंड ऑप्शन ए, चार फरवरी को। तो चार फरवरी को अंतर्राष्ट्रीय मानव भ्रातृत्व दिवस के रूप में मनाया जाता है। ठीक है, बेसिकली इस दिन का मनाने का मेन रीज़न ये है कि इसी दिन को संयुक्त राष्ट्रीय महासभा ने संयुक्त अरब अमीरात और मिस्र द्वारा सह प्रायोजित एक प्रस्ताव के माध्यम माध्यम से चार फरवरी को इस दिन के रूप में मनाया। मतलब कि जो उनके बीच में कॉन्फ्लिक्ट चल रहे थे उन सबको ख़त्म करते हुए और वो एक प्लेटफॉर्म पे आके साथ काम करने के लिए तैयार हो गए थे। तो इस दिन को पूरे अंतर्राष्ट्र के लिए, पूरे समाज के लिए उन्होंने मानव भ्रातृत्व दिवस के रूप में बनाने की घोषणा की थी। ठीक है ना, international day of human fraternity. इसका बनाने का मेन उद्देश्य ये ये भी है कि लोगों के बीच में जो विभिन्न संस्कृतियां हैं, धर्म हैं या विश्वास हैं, उन सबको जागरूक करना है, लोगों को सहिष्णु बनाना है, ताकि किसी भी चीज़ के प्रति उनकी संवेदना जगे। ठीक है ना, किसी भी धर्म के प्रति कुछ भी चीज़ हो, एक साथ मिलकर कार्य करें ताकि मानव की उन्नति के लिए सब आगे बढ़ें। तो मेन रीज़न इसका है कि सब लोग मानव उन्नति के लिए, मानव कल्याण के लिए कार्य करते रहें। ठीक है, तो चार फरवरी को हम अंतर्राष्ट्रीय मानव भ्रातृत्व दिवस मनाते हैं, याद रखना, इंपॉर्टेंट रहेगा फ्रेंड्स। ठीक है फ्रेंड, क्वेश्चन नंबर सेकंड है, किस किसे फरवरी 2022 में राष्ट्रीय शिक्षण अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद एनसीईआरटी के निर्देशक के रूप में नियुक्त किया गया है? तो डायरेक्टर किसे नियुक्त किया गया आपको पता होगा एनसीईआरटी। अगर आपने तैयारी कर रहे हैं तो आपने एनसीईआरटी बुक्स पढ़ी होंगी, हिस्ट्री की, ज्योग्राफी की, साइंस की, सब, क्योंकि एनसीईआरटी बेसिकली जो सीबीएसई से पढ़ाई करके निकले हैं उन्हें पता होगा एनसीईआरटी, क्योंकि सीबीएसई एनसीईआरटी बुक्स रिकमेंडेड करती है पढ़ने के लिए। तो उनका नया निर्देशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया फ्रेंड्स? राइट आंसर होगा ऑप्शन ए, दिनेश प्रसाद सकलानी को एनसीईआरटी का निर्देशक के रूप में नियुक्त किया गया है। ठीक है ना, एनसीईआरटी का अगर मुख्यालय की बात करें तो नई दिल्ली में है। ठीक है, संस्थापक भारत सरकार ने एनसीईआरटी यानी कि सीबीएसई एनसीईआरटी की नींव रखी थी। बेसिकली इसको रिकमेंडेड किया था बच्चों को पढ़ाने के लिए और स्थापना 1961 में हुई थी। तो एनसीईआरटी की बुक जो बच्चा भी एनसी एनसीईआरटी की बुक पढ़ रहा है, चाहे वो हिंदी मीडियम से पढ़ रहा हो, चाहे इंग्लिश मीडियम से, अगर फोकस से पढ़ रहे हो आप तो आपका जो बेस होगा अच्छी तरह तैयार होगा, क्योंकि एनसीईआरटी को बिल्कुल प्योर लैंग्वेज में लिखा गया है। मतलब कि जो हिंदी लैंग्वेज है, बहुत ही वही शब्द लिखे गए हैं जो आप जो एग्ज़ाम में देखते हो या जो भी यूपीएससी एग्ज़ाम में देखते हैं, वो एकदम एग्जैक्ट वक्त वही वहाँ पे आपको दिख जाएँगे, मिलने, पढ़ने को मिल जाएँगे। क्योंकि एनसीईआरटी के अंदर ज्योग्राफी के अंदर और साइंस के अंदर जो शब्द यूज़ किए गए हैं और आप इकोनॉमी पढ़ोगे, उसके अंदर जो शब्द यूज़ किए गए हैं, बहुत ही टफ शब्द हैं। अगर आप उनका अच्छी तरह से आपको ज्ञान हो जाता है तो समझिए आप आ, को हिंदी की काफ़ी अच्छी नॉलेज हो जाएगी। ठीक है ना? हिंदी के शब्द बहुत ही टफ हैं ज्योग्राफी के अंदर, साइंस की बुक के अंदर और इकोनॉमी की बुक के अंदर। ठीक है? तो एनसीईआरटी आपको मैं रिकमेंडेड करूँगा कि आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हो तो एनसीईआरटी बुक ज़रूर पढ़ें एज अ हिस्ट्री के तौर पे, एज अ ज्योग्राफी के तौर पे, साइंस के तौर पे। वो बहुत ही बेटर बुक है, उसको काफ़ी अच्छी आप मतलब काफ़ी अच्छा होगा वो पढ़ेंगे तो आपके एग्ज़ाम जो भी क्वेश्चंस मतलब जो भी उसके शब्द हैं वो काफ़ी आपको क्लियरिटी आएंगी उस शब्द से। ठीक है ना फ्रेंड्स? तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Friend question number second important question है, याद रखना। लेखा किस लेखा किसे लेखा महानियंत्रण यानी कि कैग व्यय विभाग और वित्तीय मंत्रालय के रूप में नियुक्त किया गया है। तो अब नया नए लेखा विभाग नियुक्त किए गए हैं, तो उनका राइट आंसर आपको बताना है फ्रेंड्स। तो राइट आंसर होगा friend option C Sonali Singh. Sonali Singh को अब कैग का नया नया वित्तीय मंत्रालय के रूप में इन्हें नियुक्त किया गया है। ठीक है, तो याद रखना सोनाली सिंह को। अगर हम बात करें कैग की, तो कैग फ्रेंड एक ही संवैधानिक निकाय है जो अनुच्छेद 150 के अंतर्गत इसके बारे में सब चीज़ें बताई गई हैं। ठीक है, तो जरूर याद रखना कैग से रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन आपके एग्जाम में देखने को मिल सकती है। डायरेक्ट नहीं तो इनडायरेक्ट वे में आपको क्वेश्चन जरूर मिलेंगे देखने को। ठीक है, अगर हम बात करें सोनाली सिंह की, तो ये आईसीएस की मतलब आईएएस रैंक की अधिकारी रही हैं। अठारह सौ सत्तर नाइनटीन एटी सेवन में इन्होंने एग्जाम निकाला था और उस बैच की ये रही हैं। और 2019 में इन्होंने अपर लेखा महानिदेशक के पद के रूप में कार्य किया था। अब ये लेखा अब ये लेखा महान लेखा नियंत्रण के अंदर ये आ गई हैं। ठीक है, तो याद रखना फ्रेंड, सोनाली सिंह अब कैग के महानियंत्रण लेखा प्रभार संभालेंगी ये। ठीक है, तो ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। ठीक है फ्रेंड, बाकी यहाँ पे इंफॉर्मेशन लिखी गई है। ठीक है ना, वित्तीय मंत्रालय व्यय विभाग में महा महालेखा नियंत्रण भारत सरकार के प्रधीन लेखा सलाहकार हैं। बेसिकली सारी ऑडिटिंग यही करती है। भारत सरकार का जो भी खर्च होते हैं, राजस्व होते हैं, सबकी जिम्मेदारी कैग को ही होती है, तो ये सब चीज़ें संभालती है। ठीक है, इसलिए संवैधानिक निकाय है जो अनुच्छेद 150 के तहत आता है। याद रखना आर्टिकल 150 इंपॉर्टेंट है कैग के लिए, ठीक है। और इसके बारे में अलग से इन्फॉर्मेशन, जो भी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन हो लिख लेना, ताकि इससे रिलेटेड कुछ भी इन्फॉर्मेशन जब इससे हटके भी कोई एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए तो आप वो भी अटैम्प्ट कर लें ईजिली, ठीक है friends. Friend question number fourth है, गणतंत्र दिवस पर परेड 2022 की सर्वश्रेष्ठ झांकी के रूप में किसे, किस राज्य को चुना गया सर्वश्रेष्ठ झांकी के रूप में? तो फ्रेंड उत्तर प्रदेश राइट आंसर होगा। उत्तर प्रदेश को सर्वश्रेष्ठ झांकी के रूप में, राज्य के रूप में इसे चुना गया उत्तर प्रदेश, याद रखना इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है। जो इसकी थीम रही थी इस बार की, एक जिला एक उत्पाद और काशी विश्वनाथ, ठीक है। दूसरे राज्य, दूसरे नंबर पर पारंपरिक हस्तशिल्प के पालने कर्नाटका को, तीसरी मेघालय को इसके अंदर चुना गया है। तो याद रखना वेरी वेरी इंपॉर्टेंट रहेगा, उत्तर प्रदेश को सर्वश्रेष्ठ झांकी के रूप में चुना गया है, ठीक है friends. Friend question number fifth, देश का पहला ग्राफीन नवाचार केंद्र किस राज्य में स्थापित होगा? तो बेसिकली ग्राफीन नवाचार केंद्र मतलब कि जो न्यू इनोवेशंस को मोटिवेट करने के लिए, न्यू जो भी न्यू आइडियाज़ हुए आपके, ठीक है ना, उन सबको मोटिवेट करने के लिए, उनको किस तरीके से धरातल पे लाने के लिए ये एक सेटअप बनाया जा रहा है। तो किस राज्य में बनाया जा रहा है फ्रेंड? राइट आंसर होगा इसका ऑप्शन डी, केरल में, ठीक है ना। तकरीबन छियासी हज़ार करोड़, छियासी करोड़ रुपए की लागत से India innovation centre for graphene का निर्माण किया जा रहा है, जो त्रिशूल केरल के, केरल के राज, केरल राज्य में ये बनाया जाएगा, ठीक है। इसके अंदर नवाचार केंद्र और लोगों, जो भी स्टार्टअप, जो भी नए थॉट्स होंगे उन सब के लिए यहाँ पे काम किया जाएगा, ठीक है ना। डिजिटल विश्वविद्यालय के तौर पे इलेक्ट्रॉनिक्स प्रौद्योगिकी के लिए सामग्री केंद्र सीमेट और टाटा स्टील लिमिटेड का एक संयुक्त उद्यम होगा, ठीक है ना। इन सब के सहयोग से इसको सेटअप किया जाएगा। देश का पहला ग्रीफ ग्राफीन नवाचार केंद्र होगा, याद रखना, क्योंकि जो चीज़ पहली है वो इंपॉर्टेंट रहती है, ठीक है फ्रेंड्स। तो ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा, ठीक है फ्रेंड। यहाँ पे कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन दी गई है, ठीक है, जो खर्च है, महत्व क्या है इनके, ठीक है, मैंने आपको बता दिया वो चीज़ों को बढ़ावा देने के लिए आपके नए नए थॉट्स, नए विचार, नए आपके जो भी, जो भी आपके चीज़ें होंगी, जो जिस चीज़ में भी आप सक्षम होंगे, ठीक है, उन सबको वैज्ञानिक तौर पे किस तरीके से धरातल पर उतारना है, उन सबको बढ़ावा देने के लिए इन अब केरल के अंदर ग्रेफीन जैसी परियोजनाओं को लागू किया जा रहा है, ठीक है फ्रेंड्स। तो याद रखना, बाकी एडिशनल इन्फॉर्मेशन दिए पढ़ लेना इनको, ठीक है। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आप देख सकते हो यहाँ पे मैकेनिकल हो गया, इलेक्ट्रिकल हो गया, ठीक है ना, ट्रांस, ट्रांसपेरेंट हो गया, हर एक चीज़ पे ये फोकस करने वाले हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा इनोवेशंस हों और ज़्यादा से ज़्यादा नई चीज़ें हमारे देश के अंदर बनाई जा सकें। तो अब ये एक नई हम आ, अपनी नई दिशा में हम अपने जो भी आने वाली जनरेशन उनको ले ले जाना चाहते हैं, ताकि मैक्सिमम टाइम मैक्सिमम चीज़ों को इनोवेशन हमारे देश में ही हो और उनको हम आ, एक जेन्युइन ट्रांसफॉर्म उसमें ला सकें, उसमें बदलाव ला सकें, ठीक है ना। तो उस चीज़ के लिए अब काम किया जा रहा है, ठीक है friends. Friend question number seven six है, कॉपर आधारित nano particle coated antiviral face mask के संबंध में सही कथन आपको बताना है। पहला, मास्क बायोडिग्रेडेबल सांस लेने में सुविधाजनक और धोने योग्य है। मास्क को centre for cellular and molecular biology के वैज्ञानिकों ने विकसित किया है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन सी, यस। इससे ये एक धोने योग्य है और ये मास्क बायोडिग्रेडेबल सांस लेने सुविधाजनक है और इसको मास्क को centre for cellular and molecular biology के वैज्ञानिकों ने विकसित किया है, ठीक है। तो ये कुछ मास्क के बारे में यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें बताई गई हैं, पढ़ लेना, ठीक है, ताकि एडिशनल इन्फॉर्मेशन आप ध्यान रखना, ताकि इससे रिलेटेड कोई क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ जाए तो आप इजीली अटैम्प्ट कर लें, ठीक है friends. Friend question number seventh, कौन सी फेलोशिप केंद्र सरकार द्वारा अपने वेस्ट टू हेल्थ मिशन के तहत शुरू की गई है? तो राइट आंसर आपको बताना क्या होगा फ्रेंड्स? तो राइट आंसर ऑप्शन बी, स्वच्छ साथी, सारथी, ठीक है। स्वच्छ सारथी के साथ उन लोगों को मोटिवेट करना है जो निरंतर जो सफाई जैसे कार्यों में लगे हुए हैं, ठीक है, उन लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा मोटिवेट करना है ताकि जितना भी वो स्वच्छता के प्रति अपनी प्रतिबद्धता दिखाते हैं उन लोगों के साथ एक उन्हें मोटिवेट रखना है ताकि उनको ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ों के सहयोग प्रोवाइड किया जा सके, ठीक है। तो भारत सरकार के प्रमुख वैज्ञानिक सलाहकार के कार्य कार्यालय ने स्वच्छ सारथी फेलोशिप 2022 की घोषणा की है। इसके तहत waste to waste to wealth, किस तरीके से हम वेस्ट से वेल्थ, जैसे ना आपने देखा होगा कि जैसे अपने अपने चंडीगढ़ सुना होगा तो उसमें कितने वेस्ट से ही चीज़ों को इतने डेवलप किया गया है। तो वेस्ट टू वेल्थ कैसे हम कर सकते हैं, उस चीज़ों को मोटिवेट करके उसको प्रबंध करना है, उसका मैनेजमेंट करना है और लोगों को उसके प्रति मोटिवेट करना है कि वो किस तरीके से उन चीज़ों के साथ जुड़ के उसके अंदर भी नवाचार जैसी चीज़ों को खोज सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। राइट रखना ऑप्शन बी, स्वच्छ स्वच्छता सारथी, ठीक है। यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट श्रेणियाँ लिखी गई हैं, जैसे कि श्रेणी ए के अंदर नौवीं से बारहवीं तक के बच्चों को रखा जाएगा, फिर कॉलेज के बच्चे आ जाएंगे, इस तरीके से श्रेणियों में बांटकर लोगों को उसके अंदर मोटिवेट करना है, ठीक है फ्रेंड। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। फ्रेंड क्वेश्चन नंबर एट, विश्वविद्यालय अनुसंधान आयोग यूजीसी का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? अगर आपने इन्हें देखा होगा, काफ़ी बार ये न्यूज़ में भी रहे हैं, तो प्रोफेसर एम जगदीश कुमार को यूजीसी का नया अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है। ठीक है फ्रेंड, याद रखना, इंपॉर्टेंट रह गई, आप देख सकते हो। तो ये बेसिकली जेएनयू के पहले ये वहाँ के डीन कुलापति रह चुके हैं। अब इनको दोबारा से, पहले भी ये यूजीसी के अध्यक्ष रह चुके हैं, इनको दोबारा से यूजीसी के अध्यक्ष रूप में नियुक्त किया गया। ठीक है ना, अगर हम यूजीसी यूजीसी की स्थापना की बात करें, उन्नीस सौ छप्पन में इनकी स्थापना हुई थी। यह यूजीसी के आधिकारिक स्थापना उन्नीस छप्पन के तहत एक वैधानिक निकाय है ये, ठीक है ना, संवैधानिक नहीं है, वैधानिक निकाय है ये। यह भारत में उच्च शिक्षा मानकों के को बनाए रखने में ये जिम्मेदार रहता है, ठीक है ना। जो भी कॉलेजेस की जो भी स्टडी से रिलेटेड चीज़ों को यूजीसी ही संभालता है, ठीक है friends. Friend question number ninth है, फरवरी दो हज़ार बाईस में किसे सीमा, किस सीमा पर कमालपुर और कुमार घाट में तीसरी सीमा हाट की आधारशिला रखी गई है? ठीक है, तो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी, त्रिपुरा और बांग्लादेश के बीच ये तीसरी आ, सीमा हाट की ये आधारशिला रखी गई है, जिसमें कमालपुर और कुमार घाट पे ये बनाई, ये बिल्ड की जाएगी। ठीक है फ्रेंड, याद रखना कमालपुर और कुमार घाट में तीसरी सीमा हाट आधारशिला रखी गई है, जिसका उद्घाटन त्रिपुरा के सीएम ने विप्लव कुमार और बांग्लादेश के वाणिज्य मंत्री टीपू मुंशी ने संयुक्त रूप से इसकी आधारशिला रखी है। ठीक है, तो याद रखना इंपॉर्टेंट रहेगा। ठीक है फ्रेंड्स, बाकी यहाँ पे एडिशनल इन्फॉर्मेशन लिखी गई है, पढ़ लेना। सीमा हाट के बारे में कुछ बता, ये लिखी यहाँ बता, बताई गई है। सीमा हाट भारत और बांग्लादेश दोनों देशों की सीमाओं पर पिचहत्तर पिचहत्तर वर्ग मीटर तक फैली है और इसमें दोनों देशों के सौ विक्रेताओं के बैठक की व्यवस्था की गई। बेसिकली अपने प्रोडक्ट के, अपने कोई भी आपके उत्पाद को यहाँ पे आप ला सकते हैं। सीमा हाट के क्रियान्वयन के लिए 3.50 यानी कि साढ़े तीन करोड़ रुपए की वित्तीय परियोजना रिपोर्ट पहले ही तैयार की जा चुकी है। ठीक है, इस हाट के 12 से 18 महीने शुरू होने हो जाने की उम्मीद है। 12 से अठारह महीने शुरू हो जाएगी और इसके लिए धन केंद्र सरकार मुहैया कराएगा। ठीक है ना, तो याद रखना इंपॉर्टेंट रहेगा सीमा हाट जो त्रिपुरा और बांग्लादेश के बीच में ये चालू होगी। अगर हम त्रिपुरा के राज्यपाल की बात करें तो सत्यदेव नारायण आर्य, मुख्यमंत्री विप्लव कुमार देव, राजधानी अगरतला और वहाँ की कुछ इंपॉर्टेंट नदियाँ यहाँ पे नाम दी गई हैं। ठीक है फ्रेंड, याद रखना इंपॉर्टेंट रहेगा ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। ठीक है फ्रेंड, ये ज्योग्राफिकल लोकेशन है त्रिपुरा की, बांग्लादेश से ये तीन साइड से घिरा हुआ है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लोकेशन है। ठीक है, सबसे बड़ी बाउंड्री हम बांग्लादेश से ही शेयर करते हैं। यहाँ पे असम फिर मिजोरम से अपनी सीमा साझा करता है। ठीक है, तो वेरी वेरी इंपॉर्टेंट लोकेशन है, देख सकते हैं आप। और अगरतला इसकी राजधानी आप यहाँ देख सकते हो, ये रही। ठीक है, सारी यहाँ पे इंपॉर्टेंट इसकी लोकेशन है।
ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर टेन देख लेते हैं फ्रेंड्स। फ्रेंड टेंथ तो नाइन टेंथ क्वेश्चन है जो किताब से रिलेटेड है। The class of 2006 screen pick to into the misadventures of the great Indian engineering life पुस्तक के लेखक कौन है? तो फ्रेंड राइट आंसर होगा ऑप्शन ए आकाश कंसल। आप ये बुक का प्रिंट देख सकते हो, ठीक है ना, ये बुक का प्रिंट आप दिख रहा होगा द क्लास ऑफ 2016। तो क्लास ऑफ 2016 के लेखक है आकाश कंसल ने ये बुक लिखी है जो आईआईटी कानपुर और दिल्ली प्रौद्योगिकी से इन्होंने पढ़ाई की है। तो ये याद रखना इंपॉर्टेंट बुक रहेगी, अगर एग्जाम में आती है तो आपको पता होना चाहिए आकाश कंसल द्वारा लिखी गई पुस्तक है, ठीक है। तो फ्रेंड आज के लिए ये टेन दस क्वेश्चन, और इसी तरह की क्वेश्चंस के लिए फ्रेंड चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन क्लिक करें ताकि आपको important important current affair update time to time मिलते रहें। तो thank you for friend watching my video, bye bye, thank you.